Hello students, welcome to my YouTube channel Mk Biology. If you are watching my video for first time then do like, share and subscribe to my channel. तो गाइज आज की इस वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले हैं जो आपका class 9th का चैप्टर नंबर 13 है, why do we fall ill. ठीक है, तो इसको हम आज करेंगे। ठीक है, अगर आपको वीडियो में कोई भी डाउट आता है तो प्लीज़ कमेंट में आप कमेंट करके आप डाउट पूछ सकते हैं। तो गाइज चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे चैप्टर को। तो जैसे कि आपके चैप्टर का नाम है why do we fall ill. ठीक है, इल को हम सिक भी कहते हैं। ठीक है, आप बीमार, ठीक है, बीमार होते हो तो उसको इंग्लिश में हम इल और सिक कहते हैं। ठीक है, तो हम बीमार क्यों होते हैं, ये आपका चैप्टर का नाम है, ये क्वेश्चन है कि हम बीमार क्यों होते हैं। तो गाइज इस क्वेश्चन के बहुत सारे रीजंस हैं। ठीक है, तो हम उन रीजंस को वन बाय वन करके पढ़ेंगे। तो फर्स्ट रीजन देखते हैं हम क्या है हमारा, we can fall ill if we dwell in surrounding that are polluted air. ठीक है, हम बीमार कब होते हैं, जब हमारा जो सराउंडिंग होता है वो क्या है, पोल्यूटेड होता है, एयर से, वाटर से, या आपके जो हार्मफुल इंसेक्ट्स होते हैं उनसे अगर आपका एनवायरनमेंट पोल्यूटेड होता है तो क्या होता है, आप बीमार हो जाते हो। ठीक है, जैसे एग्जांपल है इसका डेंगू और मलेरिया। ठीक है, डेंगू और मलेरिया में क्या होता है, आपके जो इंसेक्ट हैं, हार्मफुल मच्छर हैं, जैसे आपको काटते हैं तो आप बीमार हो जाते हो। तो ठीक है, एक रीजन इसका ये है। ठीक है, पहला रीजन क्या है कि जो आपका सराउंडिंग, आपका एनवायरनमेंट है, वहाँ पर आपके आसपास की चीज़ें हैं वो पोल्यूटेड हैं। जैसे आप जो एयर आप सांस ले रहे हो, ठीक है, आप जो पानी पी रहे हो, अगर वो पोल्यूटेड होगा तो आप बीमार हो जाओगे। ओके, समझ में आई। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट रीजन क्या है, lack of personal hygiene. Lack of personal hygiene also cause numerous disease. ठीक है, अगर हम खुद की बॉडी का ध्यान नहीं रखेंगे तो हमें बीमारियां हो सकती हैं। ठीक है, अगर हम बहुत दिनों से नहीं नहा रहे तब भी हमारे क्या है, हम बीमारी से ग्रस्त हो सकते हैं। ठीक है, हमें कोई ना कोई डिजीज़ हो सकती है, तो हमें क्या है, पर्सनल हाइजीन का ध्यान रखना चाहिए। सेकंड रीजन ये हो गया कि जो लोग पर्सनल हाइजीन का ध्यान रखते, खुद की बॉडी का ध्यान रखते, गंदे मैले क्लोथ्स पहनते हैं, तो क्या वो बीमार हो जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट रीजन देखो, एनी इंडिविजुअल्स इकोनॉमिक कंडीशन। किसी भी इंडिविजुअल की इकोनॉमिक कंडीशन है वो भी एक फैक्टर होती है कि बीमार होने की। ठीक है, वो भी एक रीजन है। मान लो कोई भी बंदा है, ठीक है, उसकी फाइनेंशियल कंडीशन वो गरीब है थोड़ा, ठीक है, वो अच्छे कपड़े नहीं पहन सकता, ओके, वो अच्छा खाना नहीं खा सकता, तो क्या है, वो बंदा क्या है, उसके बीमारी होने के चांस उसमें ज़्यादा होंगे। तो ये भी आपका एक रीजन है बीमार होने का। ठीक है, आई होप आपको समझ में आ रहा है। तो चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की ओर। ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड है आपकी हेल्थ। ठीक है, तो एक टर्म आती है आपकी हेल्थ, तो हेल्थ से आप क्या समझते हो, हेल्थ देखते हैं। Health is one of the most crucial and essential aspect of every individual's life. ठीक है, जो हेल्थ है वो किसी भी इंडिविजुअल की लाइफ में क्या है, एक क्रूशियल और एसेंशियल एस्पेक्ट है गाइस। ठीक है, ए-, मतलब एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। ठीक है, नॉट बीइंग फिट और healthy enough disables one from carrying out normal day to day activity. ये लाइन क्या बता रही है आपको अगर मान लो हम फिट नहीं रहते या हेल्दी नहीं रहते तो क्या होता है, जो हम डेली की डेली रूटीन में हम एक्टिविटी करते हैं, जैसे हम कहीं जाते हैं, कहीं स्कूल में जाते हैं, हम पढ़ते हैं, लिखते हैं, खाते पीते हैं, तो हम वो नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो इसलिए हमारा फिट रहना और हेल्दी रहना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं डेफिनेशन की, हमारी हेल्थ की डेफिनेशन क्या है, it is a state of wellbeing so that one can perform physical, social and mental functions properly, ठीक है। इसकी डेफिनेशन ये है हेल्थ की, ठीक रहना, ठीक है, वेल मतलब कि प्रॉपर रहना, ठीक है, जिससे क्या है हम परफॉर्म कर सकें, हमारा कोई भी फिजिकली वर्क है, ठीक है, सोशली वर्क है, मेंटल वर्क है, ठीक है, हम उसको प्रॉपरली कर सके, ठीक है। तो यह है इसकी डेफिनेशन। जैसे हम एग्जांपल के थ्रू समझते हैं हेल्थ को, we say, we say a person is healthy, ठीक है, हम किसी एक पर्सन को हेल्दी कब कहेंगे, if they can perform their day to day task every well, ठीक है। जो कोई भी बंदा है हम उसको हेल्थ तब कहते हैं वो अपने जब अपने डे टू डे टास्क है, एक्टिविटी है, अपने काम को डे टू डे प्रॉपर तरीके से कर रहा है, तो हम उसको हेल्दी कह सकते हैं, ओके। तो ये इसकी डेफिनेशन है। आगे नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं guys, significance of health. Health की क्या सिग्निफिकेंस है, ठीक है, वन बाय वन हम पॉइंट करके पढ़ेंगे कि हेल्थ हमारे लिए जरूरी क्यों है, क्या सिग्निफिकेंस है इसकी। तो फर्स्ट पॉइंट है गाइस इसका, it is essential to study health, ठीक है, स्टे हेल्दी, ठीक है, it is essential to stay healthy, मतलब, अ, स्टे हेल्दी रहना बहुत एसेंशियल है। क्यों है, it help one to carry out all fundamental activities regularly, ठीक है। हमारे लिए हेल्दी रहना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हम जो हमारी फंडामेंटली एक्टिव है, डेली रूटीन्स के काम है, वो हम रेगुलरली करते रहें, ठीक है। एक तो ये रीज़न हो गया। सेकेंड रीज़न है eating proper healthy and right food, ठीक है। अगर हम हेल्दी और राइट फूड खाएंगे तो हमारी क्या है, हमारी बॉडी में क्या होगी, डिजीज से लड़ने की ताकत क्या है बढ़ जाएगी और क्या है हम जिससे फिट रहेंगे, ठीक है। तो इसलिए क्या है हेल्थ ज़रूरी है, ठीक है, ठीक है। हेल्थ के लिए हम क्या करेंगे, ईट, मतलब कि प्रॉपर जो ढंग का खाना है वो खाएंगे, अच्छा फूड, ये नहीं तला वाला हम फास्ट फूड खा रहे हैं जो कि हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल होता है। तो हमें क्या है हेल्दी फूड खाना है, ठीक है, राइट फूड खाना है, ओके। ये आपकी क्या है हेल्थ की सिग्निफिकेंस है। गाइज थर्ड पॉइंट है the physical environment contributes to a personal wellbeing in a greater way. Guys आपकी जो, ठीक है, आपकी हेल्थ है, ठीक है, वो आपके पर्सनल से ही नहीं, आपके जो फिजिकल एनवायरनमेंट है, आपका आसपास का जो सराउंडिंग है, आपके आसपास की, ठीक है, आप आसपास का एरिया है वो भी अच्छा होना चाहिए, ठीक है, वो क्लीन होना चाहिए और हेल्दी एनवायरनमेंट होना चाहिए, ठीक है, तभी आप क्या है हेल्दी रह सकते हो, ठीक है। तो ये थर्ड पॉइंट था। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, Public cleanliness is an important thing for every individual. Proper treatment of sewage and garbage in our surrounding play a key role in disease prevention. ठीक है, जो पब्लिक क्लीनलीनेस है, ठीक है, आप जब पब्लिक एरिया में जाते हो, ठीक है, स्टेशन पे जाते हो, बस स्टैंड पे जाते हो, ठीक है, कहीं भी आप, अ, बाजार में जाते हो, तो वहाँ पर अगर गार्बेज है, सीवेज है, उसकी ट्रीटमेंट अच्छी होगी, ठीक है, तो क्या है आप डिजीज से बच सकते हो, ठीक है। तो ये पॉइंट था आपका। नेक्स्ट पॉइंट है being fit and happy has a huge impact on one's development both personal and professionally as well, ठीक है।
फिट रहना और खुश रहना, ठीक है, किसी भी पर्सन के ओन डेवलपमेंट में क्या है इम्पोर्टेंट होता है, चाहे वो हम पर्सनली बात करें या उसके प्रोफेशनल वर्क के बारे में बात करें, ठीक है। तो इसलिए हमें खुश रहना चाहिए और फिट रहना चाहिए, ठीक है। तो तभी आपकी क्या है ग्रोथ होगी, तभी आप क्या है अच्छे से क्या है डेवलप कर सकते हो। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है social equality and harmony are important to be healthy, ठीक है। हमें क्या है जो हमारी सोशल इक्वलिटी है, ठीक है, इक्वलिटी मतलब, मतलब समानता, ठीक है। अब जब हम क्या है मान लो किसी को हम इक्वल समझते हैं, ठीक है, चाहे वो गरीब हो चाहे वो अमीर हो, ठीक है, चाहे वो सुंदर हो चाहे वो मतलब कि कम सुंदर हो, ठीक है, तो क्या है वो आपका क्या है हेल्दी के लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो हमें सोशल इक्वलिटी रखनी चाहिए गाइज। ओके, आगे देखते हैं अब नेक्स्ट स्लाइड है हमारी, is health dependent on personal and social issues, ठीक है। तो एक क्वेश्चन अराइज होता है, ठीक है, आपके एनसीईआरटी में भी क्वेश्चन है, जो हेल्थ हमारी वो हमारे पर्सनल और सोशल इशू दोनों पे क्या है डिपेंड होती है, ठीक है, ये क्वेश्चन है। तो इसका आंसर होगा यस, ठीक है, दोनों चीज़ों पे डिपेंड करती है, हम हमारे ओनली पर्सनल पर्सनल हेल्थ पे नहीं डिपेंड करती, ठीक है, हमारे जो सोशल इश्यूज होते हैं, ठीक है, आसपास की जो सराउंडिंग्स है वो भी हमारे लिए क्या होनी चाहिए, हेल्दी होनी चाहिए, क्लीन होनी चाहिए, तभी हम क्या है हमारी हेल्थ को अच्छे से रख सकते हैं, ठीक है। मान लो क्या है आप खुद अच्छी तरह से प्रॉपर तरीके से हेल्दी रहते हो, बट आपके आसपास का जो सराउंडिंग है, ठीक है, बाहर गली में आपका क्या है कचरा पड़ा है, ठीक है, आप जहाँ भी जा रहे हो, ठीक है, आप वहाँ पर आपका कचरा पड़ा है, तो क्या है आपकी हेल्थ ठीक नहीं रहेगी, ठीक है। तो क्या है आपका जो सराउंडिंग है, सोशल सी सोशल चीज़ें हैं वो भी आपकी हेल्थ में इम्पोर्टेंट, आपकी हेल्थ इस पर डिपेंड करती है। Okay, every organism in this world depend upon another, ठीक है, आपको पता है कोई भी ऑर्गेनिज्म है, एक ऑर्गेनिज्म वो दूसरे ऑर्गेनिज्म पर डिपेंड करता है और एनवायरनमेंट पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो अगर एनवायरनमेंट अच्छा होगा तो आपकी हेल्थ भी क्या होगी, बेटर होगी। तो गाइज अपने आसपास की चीज़ों को साफ सुथरा रखा करो, ठीक है, जहाँ भी जाओ आपको कहीं भी कचरा दिखे तो कोशिश करा करो, ठीक है, वो साफ हो जाए। ओके गाइज नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं अब, factor that determine better health. Guys video थोड़ी लंबी हो जाएगी तो इसलिए इसको टॉपिक को हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करते हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी, ठीक है, अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thanks for watching my video.